Hey guys, CA JAI CHAWLA here from V Smart Academy. Uh, CA Foundation students, आपको ऐसा अभी बहुत अच्छा लग रहा होगा ना, दिसंबर 2021 अटेम्प्ट आपने दे दिया। आई होप आपके सबके एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे गए होंगे। सो, अब एग्ज़ाम्स हो चुके होंगे तो आपको बहुत अच्छा फील आ रहा होगा कि यार चलो एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए, रिजल्ट तो ठीक है जब आएगा तब आएगा, but at least okay now अब, अब एटलीस्ट हम रिलैक्स हो सकते हैं, हम थोड़ा सा इंजॉयमेंट कर सकते हैं, फैमिली टाइम स्पेंड कर सकते हैं, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। यस, आई थिंक मुझे लगता है ये फीलिंग सभी स्टूडेंट्स को आनी चाहिए और आती भी होगी। एट द सेम टाइम ये भी फील आता होगा कि यार नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, राइट? CA Inter कैसा रहेगा, सस्पेंस कि यार रिजल्ट आएगा उसके बाद CA Inter को मैं कैसे डील करूँगा, मुझे क्लासेस कौन-कौन सी क्लासेस कहाँ-कहाँ लगानी चाहिए। ऑल राइट, सो मिक्स फीलिंग है, थोड़ा सा कभी लगता है कि यार एंजॉय कर लें, कभी लगता है कि पढ़ाई कर लें, CA Inter का पहले से ही सोच के चलें। यस, uh, मैं आपको एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंटली ये बोलूँगा कि बच्चों, यूटिलाइज योर टाइम एफिशिएंटली। आप देख रहे हैं 2021 एंड हो रहा है, 2022 एक नया साल, नई उम्मीदें, नए चैलेंजेस, ठीक है ना। तो आप अपने आप को एक चैलेंज दे सकते हैं। 2022 में आप अपने आप को एक चैलेंज दे सकते हैं कि क्यों ना मैं CA Foundation के रिजल्ट आने से पहले ही अपनी CA Inter की पढ़ाई शुरू कर दूँ। अब आप ये बोलोगे कि यार मैं पढ़ाई शुरू क्यों करूँ, मेरे एग्जाम्स अच्छे तो गए नहीं। हाँ, अगर आपके एग्जाम्स बिल्कुल अच्छे नहीं गए तो आप CA Foundation की पढ़ाई वापस से शुरू कर दीजिए। बट अगर आपके एग्जाम्स अच्छे गए, ठीक ठाक गए, यू आर श्योर कि आप CA Foundation क्लियर कर लेंगे, या you are, you are, you are more than 50% probability है कि आप क्लियर करने के चांसेस ज़्यादा हैं। सो इन दैट केस 2022 में आप एक चैलेंज के साथ शुरुआत करिए, अपने आप को चैलेंज दीजिए कि मैं CA Inter की पढ़ाई रिजल्ट आने से पहले ही शुरू कर देता हूं और एटलीस्ट मैं बता रहा हूं एटलीस्ट 40 डेज का मुझे बेनिफिट होगा। यहां वी स्मार्ट एकेडमी आपको एक बहुत ही important announcement as well as opportunity आपके लिए लेके आ रहा है। और ये अपॉर्चुनिटी क्या है? ये अपॉर्चुनिटी ये है कि अगर आप CA Foundation का एग्जाम्स दे चुके हैं and you are waiting for your results, you know कि आपका रिजल्ट, अ, जो CA Foundation का आएगा वो टेंथ फरवरी या उसके बाद ही आएगा। अगर आप फर्स्ट जनवरी से लेकर टेंथ फरवरी तक का टाइम देखें तो you have 40 days. Now in that case आप 40 डेज को इफेक्टिव यूटिलाइज कर सकते हो। आमतौर पर क्या होता है कि रिजल्ट आने के बाद बच्चा पढ़ाई शुरू करता है।
तो उसको ग्रुप वन की पढ़ाई रिजल्ट आने के बाद शुरू करता है तो ग्रुप वन खत्म होते होते तीन से साढ़े तीन महीने लग जाते हैं। फिर वो दस पंद्रह दिन का ब्रेक लेता है तो एक तरीके से चार महीने लग जाते हैं। फिर वो ग्रुप टू की पढ़ाई शुरू करता है और ग्रुप टू की पढ़ाई पूरे आठ, चार पेपर्स खत्म होते होते उसके 2.5 मंथ्स और लग जाते हैं। तो चार महीने ग्रुप वन में 2.5 मंथ्स ग्रुप टू में कुल मिला के कितने हो गए? 6.5 मंथ्स, पंद्रह दिन आप एक्स्ट्रा और जोड़ दो तो सेवन मंथ्स। रिजल्ट आने के बाद आपके पास टेंटेटिवली नाइन मंथ्स का टाइम होता है CA Inter के एग्जाम्स में। बट ये मत भूलिएगा कि इस बार आपने एग्जाम्स लेट दिए, आपका रिजल्ट लेट आएगा, बट CA Inter के एग्जाम्स आपके टाइम पर होंगे। तो इफेक्टिवली इस बार आपके पास CA Inter की पढ़ाई करने के लिए नाइन मंथ्स नहीं है, आपके पास एट मंथ्स हैं, क्योंकि आपका एक महीना एग्जाम लेट हुए। ये वाले एग्जाम लेट हुए, पर नवंबर 22 एक्सपेक्टेड है कि एग्जाम लेट नहीं होंगे, तो आपके पास तो आठ महीने हुए। सो क्यों ना यहां पर रिजल्ट आने से पहले ही आप अपनी CA Inter की पढ़ाई शुरू कर दें, जहां पर आप ये कह सकते हो कि रिजल्ट आने में अभी अगर 40 डेज हैं और इन 40 डेज में अगर मैंने अपना 35 से 50 परसेंट का भी कोर्स कंप्लीट कर लिया तो ये तो आपके लिए बोनस हुआ, ये तो आपके लिए विन विन सिचुएशन हुआ। अब यहां पर अपॉर्चुनिटी we smart की तरफ से क्या है, बच्चे ये सोच रहे होंगे कि चलो ठीक है सर, आ, अच्छा एक बात बोलूं, ये वीडियो आप अपने पेरेंट्स को जरूर दिखाना, ये वीडियो आप अपने पेरेंट्स के साथ जरूर देखना या उनको पेरेंट्स को जरूर शेयर करना। अब बच्चे यहां पर ये सोच रहे होंगे कि सर आपकी बात तो बिल्कुल सही है कि पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए, ठीक है ना, पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए, आपकी बात सही है, पर सर डर ये लग रहा है कि हमने पढ़ाई शुरू कर दी, उसके लिए हमने क्लासेस भी लेना शुरू कर दिए, हमने एक्सपेंसेस इनकर करना शुरू कर दिए, अकाउंट्स की भाषा में अगर बोलूं, क्योंकि मैं एज अ अकाउंट्स का फैकल्टी हूं, तो सर हमने एक्सपेंसेस बुक करना शुरू कर लिया, एक्सपेंस इनकर करना शुरू कर दिए, कल को अगर हमारा रिजल्ट हमारी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं आया तो सर क्या होगा? अगर हम ये सोच के पढ़ें कि हम पास हो जाएंगे, बट अगर कल को हमारा रिजल्ट फेल हो गया तो हम क्लियर नहीं कर पाए तो सर क्या होगा? यहां पर we smart academy आपके लिए एक बहुत जबरदस्त अपॉर्चुनिटी लेके आया है। हम लोगों ने इस बार क्या प्लान किया है कि ये डर हर स्टूडेंट को रहता है, चाहे स्टूडेंट रैंकर कैटेगरी का हो, पर एक डर हमेशा रिजल्ट का होता ही होता है कि यार पता नहीं क्या होगा, ठीक है मेरे एग्जाम्स बहुत अच्छे गए बट पता नहीं क्या होगा। तो यहां पर हम आपको ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि ना start your CA Inter studies with V Smart faculties for group one without paying full amount of fees. Yes, you heard it right, without paying full amount of fees. आपको पूरा फीस का अमाउंट पे करने की जरूरत नहीं है।
Now let us से कि ग्रुप वन का, ग्रुप वन में फोर सब्जेक्ट्स हैं, टेक्निकली फाइव सब्जेक्ट्स हैं, क्योंकि टैक्सेशन में दो होते हैं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। तो ग्रुप वन में आपके फाइव सब्जेक्ट्स होते हैं टैक्सेशन को अगर डिवाइड कर दें तो। ओवरऑल ग्रुप वन का जो कोचिंग क्लासेस का एक फीस क्राइटेरिया रहता है, अगर आप वी स्मार्ट अकेडमी की क्लासेस लेंगे, you know very well कि V Smart Academy is one of the pioneer of entire in in CA studies और सभी फैकल्टीज के पास CA फाइनल का एक्सपीरियंस है। तो आप अगर देखेंगे तो ग्रुप वन का फीस टेंटेटिवली फोर्टी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड के बीच में जाता है। अब यहां पर स्टूडेंट को, स्टूडेंट के पेरेंट्स को यह लगता है कि यार अभी इतना इन्वेस्ट करना ठीक रहेगा कि नहीं, पता नहीं बाद में हमारे बच्चे का रिजल्ट कैसा है। तो बस यहां पर आपको वी स्मार्ट अकेडमी हेल्प कर रहा है कि आप पूरा फीस पे मत करिए। पर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपसे हम सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज चार्ज करेंगे अगर आप अपनी पढ़ाई अभी से शुरू करना चाहते हैं तो। तो पर सब्जेक्ट 500 इंटू फाइव सब्जेक्ट्स मतलब 2500। आप वी स्मार्ट अकेडमी के इंटायर ग्रुप वन के क्लासेस ले लीजिए हमसे और आपको पे करना है सिर्फ twenty five hundred rupees. Twenty five hundred rupees pay करके आपको हम अपने लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे। 30 से या 35 से 50% तक का सिलेबस हम आपको प्रोवाइड करेंगे, इंक्लूडिंग बुक्स। बुक्स हम सारी नहीं देंगे आपको, हम उतनी बुक्स देंगे जितनी रिक्वायर्ड है 50% सिलेबस तक के लिए। आपको बुक्स मिल रही हैं, आपको लेक्चर्स मिल रहे हैं, आप घर पे बैठ के क्लासेस देखना शुरू कर सकते हो। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा आप कम से कम 30 से 50% सिलेबस कवर कर चुके होगे। रिजल्ट आने के बाद अगर आप पास हो गए तो आपको बाकी का सिलेबस कवर करने के लिए जो रिमेनिंग फीस अमाउंट है, रिमेनिंग जो अमाउंट ऑफ फीस है वो आपको पे करना है और आपको बाकी के लेक्चर्स दे दिए जाएंगे, आपको बाकी की बुक्स, आपको बाकी का मटेरियल दे दिया जाएगा, आपको उसके साथ टेस्ट वगैरह जो भी आपको रिस्पेक्टिव फैकल्टी से मिलता है वो दे दिया जाएगा। तो हुई ना ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी, जहां पर आपको हम पुश कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं कि पढ़ाई करो। और अगर पैसों का सोच रहे हो, अगर सोच रहे हो कि यार फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो जाएगा कैसे क्या, आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आपको फुल फीस देना ही नहीं है, आपको सिर्फ एक नॉमिनल अमाउंट पे करना है। इंटायर ग्रुप वन का 2500, यस, इंटायर ग्रुप आप परचेज कर सकते हो 2500 का, एक एडवांस अमाउंट पे कर, एडवांस अकाउंट अमाउंट पे करके, और बाकी का अमाउंट आप बाद में पे कर सकते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी we smart अभी सभी स्टूडेंट्स के लिए लेके आया है। और यहाँ पर हमारा इंटेंशन क्लियर है कि स्टूडेंट के 40 डेज वेस्ट नहीं हो। तो आपके ऊपर है कि आप अपना 40 डेज में सिर्फ इंजॉयमेंट करना चाहते हैं या 40 डेज में इंजॉयमेंट के साथ साथ टीचर स्टडीज भी करना चाहते हैं। और ये मत भूलिए कि जब आप पढ़ेंगे तो टीचर्स जो आपको पढ़ाएँगे वो नेशनल लेवल फैकल्टीज हैं और वो भी आपको ज़बरदस्त इंजॉयमेंट करके देंगे। क्लासेस में बहुत मज़ा होगा, बहुत ज़बरदस्त मज़ा आएगा। हर फैकल्टी का पढ़ाने का तरीका अलग अलग है। एक अच्छी बात जो वी स्मार्ट अकेडमी के साथ है कि वी स्मार्ट अकेडमी का हर एक फैकल्टी के पास CA फाइनल का एक्सपोजर है और वो भी सिर्फ़ दो तीन साल का नहीं, हर एक फैकल्टी मिनिमम 11-12 साल से CA फाइनल भी पढ़ा रहा है। और जब आप CA फाइनल के फैकल्टी से इंटर में पढ़ते हो तो आपको एक अलग ही लेवल का नॉलेज मिलेगा। सो, मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी। अगर पेरेंट्स मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं we smart academy dot com. और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में भी आप चले जाइएगा, आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएँगी। मैं आशा करता हूँ कि आपके एग्जाम्स अच्छे गए होंगे और आपका रिजल्ट फेवरेबल आएगा, ताकि आपकी जो पढ़ाई हो अच्छे से स्टार्ट हो हो सके CA Inter की। Thank you so much guys, and yes, wishing you a very happy new year, happy 2022। Thank you so much, bye bye, जय माता दी, अल्लाह हाफिज, टेक केयर।